हमने सारा प्रोसेस कर लिया कि यूरिन कैसे बनती है, यूरिन का फॉर्मेशन कैसे चलता है, सब कुछ हम लोगों ने कर लिया। अब नेक्स्ट हम लोग करेंगे कि जो अर्ज होती है, कि हमें कब पता चलता है कि भाई हमें यूरिन जो है वो पास आउट करनी है, तो वो जो अर्ज होती है यूरिन को पास आउट करने की, that is called as micturition. ठीक है, हम इसको किसका नाम देते हैं, this we called as micturition. Sorry student, ठीक है, और ये किसके एक्ट होता है, यूरिनरी ब्लैडर का। तो यूरिनरी ब्लैडर क्या होता है कि इसके अंदर जो स्मूथ मसल्स प्रेजेंट होती हैं यूरिनरी ब्लैडर में, वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करेंगी। ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करती है किसके साथ, हमारे स्केलेटल मसल्स के साथ। और जो स्पिंचर होता है around the opening of bladder, ठीक है, यूरिथ्रा के चारों तरफ जो प्रेजेंट होता है वो उस चीज़ को कंट्रोल करता है। ठीक है, जैसे ही उस ब्लैडर के अंदर कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन प्रोसेस इंक्रीज होता है, यूरिन पास आउट हो जाती है। अब नेक्स्ट आता है हमारी यूरिन की कंसंट्रेशन के बारे में। एक नॉर्मल एडल्ट जो पर्सन होता है वो एक से डेढ़ लीटर यूरिन जो है पर डे नॉर्मली वो बॉडी के बाहर रिलीज आउट करता है। It's normal process. Increase भी हो सकता है लेवल, डिक्रीज भी हो सकता है, डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। यूरिन जो होती है उसका कलर कैसा होता है, स्ट्रॉ येलोइश कलर होता है, स्लाइटली एसिडिक होती है। और इसका जो कैरेक्टरिस्टिक है, इसकी जो ऑर्डर है वो कुछ पर्टिकुलर जो होती है वो स्मेल किसकी वजह से आती है। अगर किसी एरिया में किसी पर्सन ने ओपन में यूरिन पास आउट करेगी तो हम लोग वहाँ से पास आउट होते हैं तो हमें बहुत ही पंजेंट से स्मेल आती है। उसका रीज़न क्या होता है, because उसके अंदर यूरिया है, क्रिएटिनिन है और लिटिल अमाउंट होता है अमोनिया का as well as a uric acid. About 25 to 30 gram of urea एक नॉर्मल हेल्दी पर्सन जो है डेली अपनी बॉडी के अंदर प्रोड्यूस करता है। ठीक है, अब जैसे हमारी बॉडी के अंदर हम लोग बोलते हैं कि भाई, अ, यूरिन के अंदर जो है ग्लूकोज प्रेजेंस है, तो ग्लूकोज अगर प्रेजेंट होता है यूरिया में, सॉरी यूरिन में, तो हम उसको बोलते हैं ग्लाइकोसूरिया। कीटोन बॉडीज अगर होती है तो कीटोन्यूरिया बोलते हैं हम लोग। और इन दोनों की प्रेजेंस की वजह से डिजीज़ कौन सी होती है, डायबिटीज़ मिलिटस। ठीक है, यानी कि जिस पर्सन की यूरिन में अगर ग्लूकोज प्रेजेंट है, हम लोग बोलते हैं कि शुगर प्रेजेंट है उसकी बॉडी के अंदर, तो वो कौन सी डिजीज होगी हमारी, डायबिटीज़ मिलिटस। एक होती है डायबिटीज़ इंसिपिडस। ठीक है, ये किसकी वजह से होती है बच्चों, ये हमारी होती है इंसुलिन हार्मोन की वजह से। हमारा इंसुलिन हार्मोन कौन रिलीज करता है, ये रिलीज करता है पेंक्रियाज। तो याद रखिएगा कि डायबिटीज़ इंसिपिडस किसके वजह से होती है, इंसुलिन की डिफिशियंसी की वजह से। और डायबिटीज़ मिलिटस किसकी वजह से होती है, यूरिन के अंदर ग्लूकोज की प्रेजेंस की वजह से। अब किडनी तो होगी हमारी मेन एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट, ठीक है, कि वही मेन ऑर्गन है जो वेस्ट प्रोडक्ट को रिलीज़ करवाता है। उसके अलावा भी वेस्ट प्रोडक्ट को रिलीज़ करने के कुछ एसेसरी ऑर्गन्स हैं। उसमें सबसे पहला हमारा आता है लंग्स। लंग्स जो होते हैं वो carbon dioxide as well as water vapour को बॉडी के बाहर रिलीज़ करवाते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड भी क्या हमारे लिए एक वेस्ट है। नेक्स्ट है हमारा लीवर। लीवर के अंदर लीवर हमारा सिक्रीट करता है डिफरेंट टाइप के पिगमेंट्स, ठीक है, जैसे बिलिरुबिन है, बिलीवर्डिन है, कोलेस्ट्रॉल है, डिग्रेडेड स्टीरॉयड है, ड्रग्स को ब्रेक करना, विटामिन्स को रिलीज़ करना, ये सभी के सभी जब एंटर करते हैं हमारी एलिमेंट्री कैनाल में, ठीक है, तो वो पास आउट होते हैं along with the faecal material, यानी कि जो वेस्ट है हमारा उसके थ्रू ये बॉडी के बाहर रिलीज हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा हमारी जो स्किन है उसमें दो टाइप के ग्लैंड होते हैं, sweat, sweat gland as well as sebaceous gland. जो स्वेट ग्लैंड होते हैं, हमें पता है कि हमारे पसीने वाले ग्लैंड है, तो ये क्या करते हैं, excess amount of sodium chloride, urea और लैक्टिक एसिड को बॉडी के बाहर रिलीज़ करती हैं। ये तो हो गया कि ये रिलीज़ करवा रहे हैं, बट इसका बेनिफिट क्या मिलता है कि एलिमिनेट जब कराते हैं वेस्ट प्रोडक्ट को तो हमारी बॉडी को कूलिंग इफेक्ट भी जो है ये प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट होते हैं सेबेशियस ग्लैंड। सेबेशियस जो ग्लैंड होते हैं इसमें से जो वैक्सी सब्सटेंसेस कि हमारे ईयर के अंदर जो वैक्स निकलता है वो हो जाएगा, हमारी स्किन के ऊपर पिंपल्स हो जाते हैं तो वहाँ पे ऑयली सब्सटेंसेस रिलीज़ होना, पस लाइक सब्सटेंस का रिलीज़ होना, तो ये सब कौन रिलीज़ कराता है, सेबेशियस ग्लैंड रिलीज़ कराता है। ये सब के सब क्या होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, this all were a type of waste product. ये सारे के सारे क्या होते हैं हमारी बॉडी के लिए वेस्ट। और लास्ट हम लोग स्टडी करते हैं इस चैप्टर का टॉपिक, वो है डिसऑर्डर्स ऑफ एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो सबसे पहले हम सबसे शॉर्ट वाला लेते हैं, सबसे लास्ट जो अपना गिवन है यहाँ पे, ये देखिए, दिस इज ग्लोमेरुलोनेफ्रिटिया। इसके अंदर जो ग्लोमेरुल होती हैं वो प्रॉपरली फंक्शन आउट नहीं करती, इन्फ्लेमेशन हो जाती हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करें, ये होते हैं रीनल कैलकुली, जिनको हम लोग नॉर्मली किडनी स्टोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। जो किडनी स्टोन जो होती हैं ये किस वजह से बनती हैं कि इनसॉल्युबल मास होता है हमारे सॉल्ट्स का, ठीक है, उसकी वजह से इनकी फॉर्मेशन होती है किडनी के अंदर, जिसकी वजह से एक्सेस ऑफ यूरिक एसिड की फॉर्मेशन होती है, मिल्क का इंटेक जो है वो इंक्रीज हो जाता है और मेटाबॉलिक इन्फेक्शन हो जाता है और हार्मोनल इम्बैलेंस होता है। उसके बाद नेक्स्ट है किडनी ट्रांसप्लांटेशन। किडनी ट्रांसप्लांटेशन उस कंडीशन में होता है जब एक पर्सन की जो किडनी है वो फेल हो जाती है। फेल होने का मतलब ये होता है कि उसके अंदर जो फिल्ट्रेशन का प्रोसेस चल रहा था, या हम लोग बोले कि बॉडी के अंदर से जो वेस्ट प्रोडक्ट को निकालने का जो प्रोसेस वो कर रही थी, वो प्रोसेस करने के लिए वो असमर्थ हो जाती है, वो नहीं कर पाती। तो इसके लिए क्या होता है कि उस पर्सन की किडनी को जो है रिप्लेस करा देते हैं, ट्रांसप्लांट करा देते हैं हम लोग किसी दूसरे पर्सन के साथ। और दूसरा पर्सन जो होना चाहिए वो एक कंपैटिबल डोनर होना चाहिए। कंपैटिबल डोनर का मतलब कि अगर मान लो उस पर्सन का ब्लड ग्रुप है ए पॉजिटिव है, ठीक है, तो जिस पर्सन का हम लोग ले रहे हैं अगर उसका भी ए पॉजिटिव हो तो सबसे बेस्ट होता है उस पर्सन के लिए, ठीक है। अगर मान लो उसका blood group suppose it will be A negative अगर हो जाता है तो हो सकता है कि उसके बीच में कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। इसके अलावा बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो अगर बेटर है, जो होस्ट है जिसकी बॉडी में हम लोगों ने ट्रांसफ़र करना है किसी दूसरे पर्सन की किडनी को, अगर उसका इम्यून सिस्टम वीक है तो उस पर्सन की बॉडी के अंदर उस नेक्स्ट पर्सन की जिसकी हमने किडनी डाली है वो उसको सिलेक्ट नहीं करेगा। वो उसको क्या करेगा, भाई मेरी बॉडी का पार्ट नहीं है, तू बाहर निकल जा। वहाँ पे एलर्जिक रिएक्शन जो है वो स्टार्ट हो जाएँगे। लास्ट वन हमारा आता है यूरीमिया। यूरीमिया जो होता है इसके अंदर हमारी जो किडनी होती है ये यूरिया को पास आउट नहीं कर पाती, और अगर ये एक्सेस में हो जाता है तो हमारी किडनी फेल हो जाती है। किडनी फेल्चर का टर्म जो है वो यहाँ पे फिर यूज़ होता है। यूरीमिया जो पेशेंट होते हैं इनका यूरिया रिमूव करवाया जाता है by special process called as haemodialysis, जिसको हम लोग सिंपल वर्ड में DIALYSIS का प्रोसेस का नाम जो है वो देते हैं, ठीक है। अब DIALYSIS प्रोसेस के अंदर जब हम लोग करवाते हैं तो DIALYSIS जब करवाई जाती है तो ब्लड को बाहर निकालना ज़रूरी है। ब्लड को जब बाहर निकालेंगे तो ब्लड क्या हो जाएगा, क्लॉट हो सकता है, तो उसमें एंटीकोगुलेंट डाला जाता है ताकि वो ब्लड क्लॉट ना हो सके, ठीक है। और जैसे ही वो पूरा DIALYSIS का प्रोसेस कंप्लीट होता है तो जो क्लीन ब्लड होता है जो बॉडी के अंदर जाना है थ्रू द वेन, उसके अंदर एंटी हिपैरिन ऐड किया जाता है ताकि वो ब्लड इंटरनली क्लॉट ना हो सके। देखिए जैसे इस वाले सिस्टम में आपको दिख रहा है यहाँ पे, इसमें देखिए पर्सन का जो ब्लड है जो हमें इस DIALYSIS मशीन के अंदर डालना है वो एट्रियल ब्लड है, यानी कि आर्टरी से हम उसको ले रहे हैं तो डीप सीटेड जाएगा, that's why it is a very painful process, ठीक है। हम लोग यहाँ पर जो ये मेम्ब्रेन हमने यहाँ पे यूज़ कर रखी है, ये लाइनिंग्स जो दिख रही हैं आपको, this were of cellophane, क्योंकि सीलोफेन जो होती है वो सेमी परमेबल होती है, ठीक है। इसके अंदर कांस्टेंट टेम्परेचर मेंटेन करना ज़रूरी होता है, ठीक है। जो फ्रेश DIALYSIS का सॉल्यूशन है वो हम इस टैंकर के थ्रू नीचे से ऐड कराते हैं, क्योंकि ब्लड ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है इस तरीके से, ठीक है। ऊपर से नीचे इस तरीके से पास आउट जब होके वो जाएगा ब्लड, तो यहाँ से वेस्ट जो है वो कलेक्ट हो जाएगा। और ब्लड जब पूरा का पूरा प्योरीफाई हो जाए तो इस पर्टिकुलर इस सिस्टम के अंदर बबल ट्रैप सिस्टम होता है, क्योंकि यहाँ से जब ब्लड पास आउट हो रहा है तो हो सकता है ब्लड के अंदर कोई बबल्स क्रिएट हो रखे हों, वो बबल हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हो सकते हैं। दैट्स वाई बबल ट्रैप क्या करता है, उनको ब्रेक आउट कर देता है। और वीनस ब्लड, जो वीनस, क्योंकि वेन्स का काम क्या होता है, ब्लड को लेके जाना हार्ट तक, तो ये ब्लड को यहाँ से क्या करेंगी, पास आउट करके लेके जाती हैं। और इस टाइम पे हम लोग एंटी हिपैरिन ऐड कर देते हैं ताकि जो ब्लड वापस जा रहा है बॉडी के अंदर वो क्लॉट ना हो सके। So this is all about your chapter number 19 and this is the last video of this chapter. Hope you enjoy the all. Thank you.